Hello everyone, this is me Sadia Sufiyan with a new topic. आज का हमारा टॉपिक है स्टेजेस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट। यहाँ पर जो स्टेजेस ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट हैं इनको फोर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। इन कैटेगरीज को मज़ीद सब डिवाइड किया गया है, तो आइए आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले है जी इन्फेंसी स्टेज। अच्छा, ये चारों की चारों कैटेगरीज विद ईयर्स हैं, यानी कि किस साल से शुरू होकर किस साल पर ख़त्म होती हैं। सबसे पहले है जी इन्फेंसी स्टेज। इन्फेंसी स्टेज है जी बर्थ टू टू ईयर्स, यानी कि पैदाइश से लेकर दो साल तक ये वाली इन्फेंसी स्टेज होती है। उसके बाद है जी चाइल्डहुड स्टेज। चाइल्डहुड स्टेज आगे दो कैटेगरीज में मज़ीद डिवाइड होती है, जिसमें आ जाता है Early childhood और दूसरा आ जाता है late childhood. Early childhood two to six years, यानी कि इन्फेंसी टू ईयर्स पे ख़त्म हुई ना इन्फेंसी स्टेज, तो फिर Early childhood शुरू हो गया टू टू सिक्स ईयर्स। उसके बाद जो लेट चाइल्डहुड है वो सिक्स टू ट्वेल्व ईयर्स है, यानी कि अगर हम देखें तो जो चाइल्डहुड स्टेज है वो टू टू सिक्स ईयर्स बनती है, ठीक है। लेकिन आगे से इसको समझाने के लिए मज़ीद दो स्टेजेस में कैटेगराइज कर दिया गया है, Early childhood और लेट चाइल्डहुड। लेकिन जो चाइल्डहुड स्टेज है वो इन्फेंसी के बाद शुरू होती है, यानी कि two years till twelve years, दो से बारह साल की उम्र तक चाइल्डहुड स्टेज है। लेकिन इस स्टेज को ईजी करने के लिए आगे दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, early childhood two to six years, यानी कि दो साल से छः साल तक, और जो लेट चाइल्डहुड है वो सिक्स टू ट्वेल्व ईयर्स, यानी कि छः साल से बारह साल तक। और चाइल्डहुड स्टेज की जो कंप्लीट एज है वो टू टू ट्वेल्व ईयर्स बनती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे Adolescence स्टेज। Adolescence की जो स्टेज है वो ट्वेल्व टू एटीन ईयर्स है। ये ट्वेल्व ईयर्स पे ख़त्म हो गई ना, तो ट्वेल्व से एटीन ईयर्स तक Adolescence की स्टेज बनती है। लास्ट में हम बात करेंगे Adulthood स्टेज। अच्छा, Adulthood जो स्टेज है इसको भी मज़ीद कैटेगराइज किया गया है। Adulthood जो स्टेज है वो एटीन ईयर्स से शुरू होती है, ये एटीन पर ख़त्म हो रही है ना, तो ये Adulthood स्टेज एटीन पर ख़त्म हो रही है और उसके बाद लाइफ एंड होने तक ये चल रही होती है। Adulthood जो स्टेज है इसको मज़ीद तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया है। सबसे पहले है जी अर्ली Adulthood. अर्ली Adulthood आ जाती है जी अठारह से पच्चीस साल, eighteen to twenty five years तक अर्ली Adulthood. उसके बाद है जी young adulthood, twenty five to forty years. ये जो अर्ली वाली ये ट्वेंटी फाइव पे ख़त्म होती है, तो जो यंग है वो ट्वेंटी फाइव से शुरू होती है, twenty five to forty years, यानी कि जो यंग Adulthood है वो पच्चीस से चालीस साल की उम्र तक रहती है। उसके बाद आ जाती है एजिंग Adulthood, फोर्टी ईयर्स के बाद ये शुरू हो जाती है जी सिक्सटी फाइव प्लस ईयर्स तक जाती है, यानी कि फोर्टी ईयर्स से अगर हम इसको शुरू करें, फोर्टी ईयर्स के बाद जो एजिंग Adulthood है फोर्टी ईयर्स के बाद से ये शुरू होती है और फिर ये सिक्सटी फाइव प्लस ईयर्स तक जाती है। आप इसको टिल डेथ भी कह सकते हैं।
ये adulthood stage है। So these are the basically classification of the stages. These are the stages of human development. Hope you like the video. आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।